हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा SSC GD 2022-23 का टेस्ट सीरीज नंबर 56 है, जिसमें हम लोग सामान्य ज्ञान के जीके व जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके एसएससी जीडी एग्जाम 2022-23 के सिलेबस के रिकॉर्डिंग बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें ताकि होने वाली एसएससी जीडी 2022-23 की परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर 56 को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question. Question है दोस्तों, भारत में मैंग्रोव वनस्पति, कौन सी मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? तो हमारा सही आंसर होगा पश्चिम बंगाल, विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। दोस्तों भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार पश्चिम बंगाल राज्य में पाया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों, वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन, वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन निम्न में से किसमें अधिक होता है? हम लोग जानते हैं दोस्तों वायुमंडल में विभिन्न प्रकार की गैसों और परतों का विवरण पाया जाता है। तो हमें बताना दोस्तों कि वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन उनमें से किस मंडलों में होता है। जैसे कि सबसे नीचे क्षोभ मंडल होता है, उसके ऊपर समताप मंडल होता है, फिर मध्य मंडल होता है, उसके ऊपर आयन मंडल होता है और लास्ट में सबसे ऊपरी स्तर में बहिर्मंडल का विस्तार पाया जाता है। तो हमें यहाँ पे बताना है दोस्तों कि दैनिक मौसम परिवर्तन किस मंडल में देखने को मिलता है। तो हमारा सही आंसर होगा क्षोभ मंडल में, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। क्षोभ मंडल दोस्तों वायुमंडल का सबसे निचला मंडल है, जहाँ पे बादल बनते हैं और वर्षा होती है। यहीं पे दोस्तों वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन को। तीन नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ स्थित है? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो हमारा सही आंसर होगा मुंबई में, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट देखेंगे फोर नंबर क्वेश्चन, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? इजी क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो हमारा सही आंसर होगा कोसी नदी, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, तीर्थ स्थल रामेश्वरम, बार बार आप लोग सुने होंगे दोस्तों तीर्थ स्थल रामेश्वरम, थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, यहाँ पे हम लोग क्रिएट करें, यहाँ पे हम लोग इसको दोस्तों क्लियर करेंगे। तीर्थ स्थल रामेश्वरम निम्नांकित में से किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु और केरल में हमें कंफ्यूजन देखने को मिलता है। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों तमिलनाडु में। किसमें? तमिलनाडु में। तीर्थ स्थल जो प्रसिद्ध है रामेश्वरम, यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स को।
सिक्स नंबर क्वेश्चन है, फूलों की घाटी स्थित है। तो फूलों की घाटी कहाँ स्थित है दोस्तों? इजी क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है। हमारा आंसर होगा उत्तराखंड में, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। फूलों की घाटी उत्तराखंड राज्य में स्थित है। सेवन नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? स्टेटिक जीके का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। लोकपाल और लोकायुक्त से क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए इसका आंसर निकाल दोस्तों हम लोगों को जानना जरूरी है। क्वेश्चन है दोस्तों, संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? तो हमारा सही आंसर होगा 1968 में। कब दोस्तों? 1968 में। थोड़ा सा और इसके बारे में बात करेंगे ताकि क्वेश्चन पूरी तरह से क्लियर हो सके। महत्वपूर्ण फैक्ट है दोस्तों हमारा, ध्यान से देखिएगा। संसद में पहला लोकपाल विधेयक 1968 में चौथी लोकसभा में, बार बार पूछा गया कौन सी लोकसभा में? चौथी लोकसभा में प्रस्तुत किया गया था, जहां यह उन्नीस सौ उनहत्तर में पारित भी हुआ। कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में। परंतु राज्यसभा में लंबित रहने की स्थिति में, लोकसभा में तो पारित हो गया, परंतु राज्यसभा में लंबित रहने की स्थिति में चौथी लोकसभा के विघटित होने के कारण यह विधेयक समाप्त हो गया था। यह विधेयक समाप्त हो गया था। तो कब लाया गया था दोस्तों? चौथी लोकसभा में 1968 में प्रथम लोकपाल विधेयक। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट को। सिंगरेनी कोयला खान, बार बार पूछा गया क्वेश्चन दोस्तों, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। सिंगरेनी कोयला खान किस राज्य में स्थित है? तो हमारा सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश में, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस वाद्य यंत्र को बजाते थे? इनका क्या वाद्य यंत्र था ये हमें बताना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, तो हमारा सही आंसर होगा शहनाई। ये क्या बजाते थे? शहनाई बजाते थे, इनका वाद्य यंत्र शहनाई था। नेक्स्ट देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन, प्रसिद्ध नृत्यांगना सोनल मानसिंह का संबंध किस नृत्य से है? बार बार पूछा गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। प्रसिद्ध नृत्यांगना कौन? सोनल मानसिंह का संबंध किस नृत्य से है ये हमें बताना है। क्वेश्चन नंबर दस में तो हमारा सही आंसर होगा भरतनाट्यम से। और ये किस राज्य का है? तमिलनाडु का है। कहाँ का है? तमिलनाडु का। प्रसिद्ध नृत्यांगना सोनल मानसिंह मानसिंह का संबंध भरतनाट्यम से है। नेक्स्ट देखेंगे इलेवन नंबर क्वेश्चन। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अलेवन नंबर क्वेश्चन देखो, सांची के स्तूप के निर्माणकर्ता, सांची के स्तूप से कौन संबंधित है? सम्राट अशोक, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट यानी कि विश्व विकास रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है ये हमें बताना है। बारह नंबर क्वेश्चन में तो हमारा सही आंसर होगा विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट यानी कि विश्व विकास रिपोर्ट विश्व बैंक के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। थर्टी नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, हजरत मोहम्मद साहब के बाद हजरत मोहम्मद साहब के बाद धर्म गुरु जो उसके उनके बाद में हुए उन्हें किस नाम से जाना गया, ये पूछा जा रहा है थर्टी नंबर क्वेश्चन में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। तो हमारा सही आंसर होगा खलीफा, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। हजरत मोहम्मद साहब के बाद जो धर्म गुरु आए उनको दोस्तों खलीफा नाम से जाना गया। फोर्टी नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, उत्तर प्रदेश में किस प्रकार की मिट्टी का सर्वाधिक क्षेत्रफल में पाई जाती है, यानी कि सर्वाधिक क्षेत्रफल पर विस्तार कौन सी मिट्टी का है उत्तर प्रदेश में, ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में। तो हमारा सही आंसर होगा जलोढ़ मिट्टी, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। यहाँ से दो क्वेश्चन और बनते हैं दोस्तों, नवीन जलोढ़ मिट्टी और पुरानी जलोढ़ मिट्टी। तो नवीन जलोढ़ मिट्टी को हम लोग खादर के नाम से जानते हैं, वह पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम लोग बांगर के नाम से जानते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे दोस्तों हम लोग, जो कि इस टेस्ट सीरीज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है दोस्तों, पंजाबी लेखिका कौन? अमृता प्रीतम। पंजाबी लेखिका अमृता प्रीतम की पुरस्कृत कृति कौन सी है जिसपे इनको पुरस्कार मिला था? बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, अमृता प्रीतम जो कि एक पंजाबी लेखिका है, बार बार ये भी पूछा गया ये कौन से पंजाबी लेखिका हैं। और दोस्तों इनकी कृति है कागज में कैनवास, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। तो ये थे दोस्तों आज के टेस्ट सीरीज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि आपके यहाँ से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.